हलो गाइज, कैसे आप आशा करता हूँ, अच्छे हो गाइज, एक मेरे को कमेंट मिला था, कि what is share buyback, तो मैं वो चीज़े आपको define कर देता हूँ इस वीडियो में, सो गाइज, वो चीज़े define करने से पहले मैं बता दू कि जिसने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सो प्लीज सब्सक्राइब माइ चैनल पर माइ लेटेस्ट वीडियो, ताकि आपको टाइमली डेली आपको जो मेरे नए वीडियो के नोटिविकेशन आपको टाइम करती है कि हमें कुछ शेयर, जो कंपनी के शेयर होते हैं, वो शेयर होल्डर से वापस चाहिए, उसके पीछे रीजन काफी सारे हो सकते हैं, उसके पीछे काफी सारे जो की जैसे की financial ratio boost करना हो, capital structure change करना हो, और जैसे की जो unused cash हो, उसको invest करना हो, या फिर जो भी जैसे की employee को देने हो, या कोई भी उसके पीछे कुछ भी रीजन हो सकता है, तो guys जो share, उसमें कुछ limit of share decide करती है company की इतने share हमें वापस से ही है, shareholder से, तो एक offer देती है, हर किछी shareholder को, उसमें एक limit होती है, time limit होती है, कि जिस बंदे के पास, इस date से पहले जो भी share होते हैं, उसका कुछ percentage decide करती है, कि उतना percentage आप उस company को वापस दे सकते हैं, जिससे जो आपके उपर depend करता है, उसमें किसी को कोई force नहीं किया जाता है, अगर आप चाते हैं, तो आप अपने share, उस जो share value जो decide की जाती है, उस value में आप उतनी percentage of share आप company को वापस कर सकते हैं, वो आपको, आपका ज तो जिसके साथ भी DMAT account है, वो आपको उससे बात करनी पड़ती है, अगर आपके पास वो share उस time limit से पहले के हैं, तो वो share buyback होता है, उसमें काफी सारे region हो सकते हैं, financial structure अच्छा करना हो, या फिर capital structure उसको change करना हो, कुछ भी हो सकता है उसमें, तो इसलिए ये चीजे buyback होती इसलिए रिजन होते हैं की कमपणी भी बाइग कर ती है, so maybe you understand exactly what is this share buyback, so thanks a lot for watching this video, so please subscribe my channel and please like, comment and share my video to your colleague, to your family member, so thanks a lot once again and please take care in that covid situation to yours and your family, thanks a lot once again take care